हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 Algebra का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Ratio and Proportion। हम लोग इसका Problem Set 4 कर रहे थे, जिसके मैंने दो लेक्चर्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। आज हम करेंगे इसका Lecture 3। पहले दो लेक्चर में हमने फर्स्ट क्वेश्चन, फिर second, third, fourth, fifth, six, seventh, ये सारे क्वेश्चंस Lecture 2 तक खत्म कर दिए थे मैंने। अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर कॉर्नर में एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा, जिस प्लेलिस्ट में अलजेब्रा के सारे वीडियोस हर एक चैप्टर के 9th standard के लाइन वाइज मैंने अपलोड कर दिए। आज हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 8 से, ठीक है। If a upon b is equal to two upon three, then find the values of the following expressions. Same type के क्वेश्चंस हम लोगों ने प्रैक्टिस सेट 4.3 में किए थे। 4.3 देखो यहाँ पे है, ये 4.3 के लेक्चर में मैंने आपको देखो a upon b equal to seven upon three, then find the values of the following ratios, ऐसे काफी सारे क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर दिए, ठीक है। अगर आपने ये भी नहीं देखा है तो आपको प्रॉब्लम से डिफिकल्ट लगेगा, इसलिए पहले आपको ये जाके देखना है। अगर देखना है तो राइट साइड में ऊपर कॉर्नर पे एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको प्रैक्टिस सेट 4.3 का वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं Problem Set 4 का Lecture 3। तो यहाँ पे दिया है if a upon b equal to two upon three, then find the value of four a plus three b upon three b. अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे तो आपको कॉम्पोनेंडो, डिविडेंडो, इन्वर्टेंडो ये सब डिफिकल्ट लगेगा, इसलिए अगर यहाँ पे डिफिकल्टी हो रही है इसका मतलब आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं। ओके, तो पहले हम क्या करेंगे, रफ में इसको सॉल्व करते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा फेयर में इसको कैसे करना है। तो मुझे दिया गया है कि a upon b is equal to two upon three. मुझे देखो क्या पूछा गया, मुझे पूछा है four a plus three b. तो ए के साथ देखो क्या आ रहा है 4, और बी के साथ क्या आ रहा है 3, ठीक है। रेशियो दिया है और मुझे जो पूछा गया उसमें ए के साथ 4 है, बी के साथ 3 है। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसके रेशियो पे दोनों तरफ अगर ए को 4 से मल्टीप्लाई कर दूं तो 4a मिलेगा, लेकिन खाली ऊपर 4 से नहीं कर सकता, इधर से भी करना पड़ेगा, इक्वल टू के दोनों तरफ करना पड़ेगा। और बी के साथ मुझे 3 चाहिए तो बी के साथ 3 रखा, लेकिन नीचे भी यहाँ पे 3 देना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों तरफ मैं 4/3 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, क्यों? ताकि मुझे 4a और 3b दोनों मिल जाए जो मुझे पूछा गया। तो मैं इसके नेक्स्ट स्टेप में या फिर यहाँ पे रफ में कर रहा हूँ तो यही स्टेप मैं बता सकता हूँ आपको। अगर मैं दोनों तरफ 4/3 से मल्टीप्लाई कर दूं तो चलेगा ना, multiplying both sides by same number is allowed. अभी नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, नेक्स्ट स्टेप में ये 4 इंटू ए बन जाएगा 4a अपॉन ये 3 इंटू बी बन जाएगा 3b इक्वल टू, यहाँ पे देख लो कुछ कट हो रहा है क्या ऊपर नीचे, कुछ भी नहीं हो रहा, 4 टू ज़ार हो जाएगा 8 एंड 3 थ्री ज़ार हो जाएगा आपका 9।
तो अभी आपको ए के साथ फोर और बी के साथ थ्री तो मिल गया। अभी आपको ऊपर चाहिए four A plus three B. तो एक बहुत ही सुंदर रूल था कॉम्पोनेंडो। कॉम्पोनेंडो क्या बोलता था? Numerator plus denominator upon denominator is equal to numerator plus denominator upon denominator. तो सीधा यहाँ पे मैं बोलूंगा फोर ए, डिनोमिनेटर क्या है थ्री बी, तो प्लस थ्री बी, नीचे डिनोमिनेटर ऐसे का ऐसा रहेगा, इक्वल टू यहाँ पे एट, नीचे क्या है डिनोमिनेटर नाइन, तो एट प्लस नाइन अपॉन नाइन। ये क्या हो गया भाई? कॉम्पोनेंडो। ये कॉम्पोनेंडो रूल मैंने आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में सिखाया था, ठीक है। एट प्लस नाइन क्या होता है? एट प्लस नाइन हो जाएगा सेवनटीन और नीचे नाइन ऐसा का ऐसा रहेगा, कुछ कट नहीं हो रहा। तो इसका वैल्यू क्या मिल गया देखो आपको, सेवनटीन अपॉन नाइन। यही पूछा गया था आपसे, आया समझ में? तो यहाँ पे हमने क्या किया, ए के साथ क्या था बी के साथ क्या था वो देखा, फिर उसको मल्टीप्लाई कर दिया वैसे ही दोनों तरफ सेम नंबर से, ताकि मुझे मिल जाए जो पूछ रहा है, एंड then कॉम्पोनेंडो लगा के उसको सॉल्व कर दिया। ओके, फेयर में कैसे करेंगे देखो इसको भी फेयर में लिखना पड़ेगा ना, multiplying both sides by four upon three, applying componendo, सब कुछ लिखना पड़ता है फेयर में। देखो कैसे आएगा, तो ऐसे आएगा सोल्यूशन। पहले मैंने लिख दिया A upon B equal to two upon three, फिर देयरफॉर ये ए अपॉन बी और टू अपॉन थ्री ऐसे के ऐसे हैं, पर मैंने four by three four by three दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया। ये देख के कि ऐसे रैंडमली मुझे रट्टा नहीं मारा है मैंने कि फोर अपॉन थ्री आएगा, क्वेश्चन में क्या दिया है वो हिसाब से करना है। तो लिख दिया multiplying both sides by four upon three, four into A four A, three into B three B, four two jar eight, three three jar nine. अब इसमें मुझे ऊपर four A plus three B चाहिए तो मैंने लगा दिया कॉम्पोनेंडो, तो four A plus three B, अगर four A plus three B किया तो यहाँ पे भी एट प्लस नाइन हो जाएगा, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, दिख रहा है ना, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, तो इधर भी न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर दोनों आएगा, नीचे डिनोमिनेटर दोनों जगह सेम रहेगा, four A plus three B upon three B, इस तरफ एट प्लस नाइन आ जाएगा सेवनटीन। यही पूछा गया था तो हमने फाइनल आंसर ये लिख दिया। आया समझ में? चलो फटाफट से वीडियो पॉज करो और कॉपी करो। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट ये वाला स्टेप था, ये तो टाइम पास है यार, ये तो आता है, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो इन्वर्टेंडो इतने क्वेश्चंस करा दिए कि ये अभी आपको एकदम दिमाग में बैठ जाना चाहिए। बस यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या करना है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कर लिया कॉपी, नेक्स्ट करते हैं। अब इसी में सेकंड क्वेश्चन दिया है five A square plus two B square upon five A square minus two B square, इसका वैल्यू निकालने बोला है और A upon B equal to two upon three दिया है। अब इसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन कहाँ होता है वो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि गलत कहाँ पे होगा, ठीक है। आप पहला वाला क्वेश्चन देख के सॉल्व करेंगे और बोलेंगे अरे ए के साथ फाइव है बी के साथ टू है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं दोनों तरफ फाइव अपॉन टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। मैं आपको बता रहा हूँ कि रॉन्ग कैसे होगा, देखो सोल्यूशन कैसे नहीं आएगा। तो पहले गलत करके देखेंगे क्या आ जाएगा। देखो ये ए अपॉन बी है, अगर आपने ए के सामने फाइव देखा और बी के सामने टू देखा तो दोनों तरफ आपने क्या किया, फाइव अपॉन टू से मल्टीप्लाई कर दिया।
ओके, फिर आपने क्या किया, ये मल्टीप्लाई करके आया five A upon two B equal to, देखो ना five into A five A, two into B two B, और यहाँ पे ये टू टू कैंसिल हो गया, ऊपर मिला फाइव और नीचे मिला थ्री। अब आप बोलेंगे अरे ए के साथ तो स्क्वायर है यार और बी के साथ भी स्क्वायर है, तो दोनों को स्क्वायर बनाना है तो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करूंगा। लेकिन जैसे ही मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर जो है ये दोनों को मिलेगा, ये फाइव को भी मिलेगा, ए को भी मिलेगा, यहाँ पे नीचे टू को भी मिलेगा और बी को भी मिलेगा, और यहाँ पे मुझे मिलेगा five square upon three square. अब देखो ये क्या हो गया, फाइव स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ए स्क्वायर रहेगा ए स्क्वायर, और नीचे मिलेगा टू स्क्वायर हो जाएगा फोर और बी स्क्वायर, फाइव स्क्वायर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, थ्री स्क्वायर आ जाएगा नाइन। देखो ए स्क्वायर के साथ क्या आ गया ट्वेंटी फाइव, आपको ए स्क्वायर के साथ फाइव चाहिए था भाई, नहीं है ना फाइव। तो अगर आपने ऐसे किया तो आपका गलत हो जाएगा। समझ में आया मैंने क्यों बताया ये? तो पहले आप मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, आप पहले स्क्वायर करेंगे। यहाँ पे मैंने क्या किया, पहले मल्टीप्लाई किया फिर उसको स्क्वायर किया, तो गलत हो गया, क्योंकि जब भी स्क्वायर करेंगे तो जो भी आपने मल्टीप्लाई किया है वो भी चेंज होने वाला है। लेकिन अगर मैं पहले स्क्वायर करता हूं तो ये प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। चलो मैं यहाँ पे आपको स्क्वायर करके बताता हूँ, ये रफ में करके बता रहा हूँ, इसको एकदम अच्छे से लिख के बताऊंगा नोटबुक में कैसे लिखना है। तो अभी आपको पता है A upon B is equal to two upon three. आपको सबसे पहले देखना है कि क्या चाहिए, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर चाहिए, ए और बी नहीं चाहिए। ऐसे मत सोचो कि ए के आगे फाइव है, ए के आगे फाइव नहीं है, ए स्क्वायर के आगे फाइव है। तो पहले तो मुझे स्क्वायर चाहिए, तो मैं दोनों तरफ स्क्वायर कर सकता हूं। जैसे ही दोनों तरफ स्क्वायर किया तो नेक्स्ट स्टेप में मुझे क्या मिलेगा, ये स्क्वायर ए को भी मिलेगा और बी को भी मिलेगा, तो हो जाएगा A square upon B square. यहाँ पे ये two square upon three square, two square होता है फोर और थ्री स्क्वायर होता है नाइन। ओके, अब मुझे क्या चाहिए, ए स्क्वायर के आगे फाइव चाहिए और बी स्क्वायर के आगे टू। तो यहाँ पे ए स्क्वायर के आगे मुझे क्या चाहिए, फाइव चाहिए, और बी स्क्वायर के आगे देखो दोनों जगह क्या है टू, तो बी स्क्वायर के आगे मुझे टू चाहिए। तो मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे भी मुझे फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में क्या आ जाएगा, फाइव इंटू ए स्क्वायर आ जाएगा फाइव ए स्क्वायर, ठीक है, टू इंटू बी स्क्वायर आ जाएगा two B square equal to, यहाँ पे देख लो क्या कट हो रहा है भाई, ये टू वन ज़ार और टू टू ज़ार होता है, फिर फाइव टू ज़ार टेन अपॉन नाइन, तो मुझे मिलेगा टेन अपॉन नाइन। आया समझ में? तो ये मुझे मिल गया five A square upon two B square, five A square two B square is equal to ten upon nine. अब मुझे क्या चाहिए, मुझे एक जगह प्लस चाहिए दोनों के बीच में और एक जगह माइनस चाहिए। तो इसको क्या बोलते थे, कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। मैंने आपको प्रैक्टिस सेट 4.3 में ये एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो अगर यहाँ पे ये रफ में लिख रहा हूँ इसलिए शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ मैं, अप्लाइंग कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो, एग्जाम में मत लिखना सीडी, नहीं तो टीचर जीरो देगी। तो सीडी मतलब क्या, componendo dividendo, numerator plus denominator. तो five A square plus two B square upon numerator minus denominator is equal to, right side में भी न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर है टेन, डिनोमिनेटर है नाइन, और नीचे क्या आएगा न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। ये टेन प्लस नाइन हो जाएगा नाइनटीन और टेन माइनस नाइन हो जाएगा वन, नाइनटीन अपॉन वन क्या होता है नाइनटीन। तो मुझे ये जो क्वेश्चन पूछा था, देखो यहाँ पे यही वाला पूछा था, उसका वैल्यू क्या आ गया नाइनटीन। आया समझ में? तो पहले ये सिखाया मैंने कि ये गलत है, आप पहले अगर मल्टीप्लाई करेंगे और फिर स्क्वायर करेंगे तो रॉन्ग आ जाएगा। पहले आप स्क्वायर करेंगे फिर आप मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे ए स्क्वायर बी स्क्वायर के आगे फाइव और टू है। ठीक है, एकदम अच्छे से मैंने आपको बताया। अब इसको नोटबुक में कैसे लिखेंगे, एग्जाम में कैसे लिखेंगे, देखो ये सब लिखना पड़ेगा ना, applying componendo dividendo, multiplying both sides by five upon two. देखो कैसे आएगा। तो यहाँ पे a upon b equal to two upon three लिख लिया। फिर मैंने बोला स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स, तो दोनों के बाहर ब्रैकेट बनाया और स्क्वायर कर दिया। यहाँ पे a square b square, two का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन। फिर मुझे ए स्क्वायर के साथ क्या चाहिए, मुझे ए स्क्वायर के साथ चाहिए फाइव और बी स्क्वायर के साथ चाहिए टू, तो इधर फाइव चाहिए इधर टू चाहिए, तो दोनों तरफ multiply by five by two, five by two five by two से यही सेम चीज़ देखो यहाँ पे कॉपी करी और दोनों जगह फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया। जैसे मल्टीप्लाई करूँगा क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं इसको कट कर सकता हूँ, यहाँ देखो ये हो जाएगा टू वन ज़ार और ये हो जाएगा टू टू ज़ार, यहाँ मुझे मिलेगा फाइव टू ज़ार टेन और वन नाइन ज़ार नाइन, और यहाँ पे five into a square five a square, two into b square two b square. बस देखो ए स्क्वायर के आगे फाइव आ गया, बी स्क्वायर के आगे टू आ गया। अब देखना है क्या चाहिए था टर्म, ऊपर प्लस नीचे माइनस नाइन दोनों के बीच में, तो मैं लगाऊंगा कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो। तो जैसे ही कॉम्पोनेंडो लगाया तो न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर और नीचे आएगा न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर। अगर इधर ऐसा किया तो राइट साइड में भी same, numerator plus denominator, numerator minus denominator, ten plus nine हो जाएगा नाइनटीन, टेन माइनस नाइन हो जाएगा वन, नाइनटीन अपॉन वन होता है नाइनटीन, तो इसका वैल्यू आ गया आपको नाइनटीन और ये सम हो गया आपका सॉल्व। है ना काफी सिंपल, काफी इजी है अगर आपको स्टेप समझ में आ गया तो। पहले आपको स्क्वायर करना है फिर आपको मल्टीप्लाई करना है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। वीडियो पॉज करो और फटाफट से ये भी कॉपी करो, एकदम नीटली लिखना है, कहीं पे भी सिली मिस्टेक नहीं करना है। अगर ठीक से लिखोगे ना, नीटली लिखोगे स्टेप वाइज, तो सिली मिस्टेक होने का चांस कम हो जाता है। कर लिया कॉपी, नेक्स्ट करते हैं। थर्ड वाला क्वेश्चन दिया है एट्थ में, a upon b two upon three है, तो a cube plus b cube upon b cube क्या आएगा। अब यहाँ पे जबरदस्ती का ढूंढो मत, देखो ए क्यूब के आगे भी वन है, बी क्यूब के आगे भी वन है, तो वो तो टेंशन है ही नहीं, बट आपको ए और बी दिया और पूछा a cube plus b cube है।
ओके, तो फटाफट से वीडियो पॉज करो और ये खुद से ट्राई करो, क्योंकि मैंने आपको दो क्वेश्चंस बताए, इसका भी सोल्यूशन मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगर खुद से किया और आया ना तो कॉन्फिडेंस बहुत सही हो जाएगा। नहीं आया तो टेंशन नहीं है, सर बता रहे हैं ना पूरा, बस कॉन्फिडेंस से एकदम खुद से सॉल्व करने को ट्राई करो, स्टेप वाइज अच्छे हैंडराइटिंग में हर एक चीज लिखकर, ताकि मिस्टेक होने का चांस कम हो जाए। कर लो वीडियो पॉज। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया A upon B equal to two upon three. कहाँ से लिखा? अपने दिमाग से लिखा है क्या? नहीं, यहाँ पे दिया था क्वेश्चन में। फिर मुझे ए के साथ क्यूब चाहिए, बी के साथ भी क्यूब चाहिए, तो अगर मुझे क्यूब चाहिए तो मैं दोनों तरफ क्यूब कर सकता हूँ ना, तो मैंने इसको भी क्यूब कर दिया और इसको भी क्यूब कर दिया। क्यूब मतलब रेज टू पावर थ्री। जब ये क्यूब अंदर गया तो ए क्यूब बन गया, इसके पास गया तो बी क्यूब बन गया, ये टू का क्यूब बन गया एट, टू का क्यूब एट होता है ना, टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, टू क्यूब मतलब two into two into two, two two ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, और थ्री का क्यूब मतलब three into three into three, three three ज़ार नाइन, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन। ओके, ये जब क्यूब अंदर गया ना तो आपको ऐसे मिला, टू का क्यूब और एट का, थ्री का क्यूब, टू का क्यूब आ गया एट और थ्री का क्यूब आ गया ट्वेंटी सेवन। अब मुझे क्या चाहिए? मुझे ऊपर A cube plus B cube चाहिए, नीचे तो बी क्यूब ऐसे का ऐसा रहेगा, तो अगर मुझे सिर्फ ऊपर चाहिए तो मैं सिर्फ कॉम्पोनेंडो लगाऊंगा और मेरा काम हो जाएगा। तो कॉम्पोनेंडो क्या बोलता है? Numerator plus denominator upon denominator, right side में भी same, numerator plus denominator upon जो भी डिनोमिनेटर था वो सेम ऐसे ही आएगा, ठीक है, दोनों जगह। तो यही पूछा गया था, A cube plus B cube upon B cube. यहाँ पे ट्वेंटी सेवन प्लस एट हो जाएगा आपका थर्टी फाइव, तो आंसर आपको आ गया थर्टी फाइव अपॉन ट्वेंटी सेवन। है ना सिंपल एकदम। आया क्या? यहाँ पे देखो वन वन था इसलिए प्रॉब्लम ही नहीं था। जिनको करेक्ट आंसर आया कमेंट्स में मुझे जाके बताओ कि एट्थ का थर्ड हमने खुद से ट्राई किया और हमको करेक्ट आया। जिनको नहीं आया टेंशन मत लो, वीडियो पॉज करो, फटाफट से कॉपी करो, देखो कहाँ पे मिस्टेक किया है। हो सकता है आपने क्यूब निकालने में मिस्टेक कर दिया हो, हो सकता है यहाँ पे कॉम्पोनेंडो गलत लगाया हो या डिविडेंडो लगा दिया हो। प्लस साइन है बच्चों, देखो यहाँ पे, तो हमको कॉम्पोनेंडो लगाना है। ओके, चलो कर लो फटाफट से कॉपी, स्टेप्स ऐसे ही आएंगे एकदम। डन। एट्थ क्वेश्चन में फोर्थ वाला दिया है, seven B minus four A upon seven B plus four A. दिख रहा है कि डिविडेंडो कॉम्पोनेंडो लग रहा है, देखो यहाँ पे कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो नहीं, डिविडेंडो कॉम्पोनेंडो। तो इसको कैसे करेंगे? अभी अपने को A upon B equal to two upon three दिया हुआ है, करेक्ट। तो हम लोग यही यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। कैसे आएगा? पहले तो हमको समझ में आ रहा है कि यहाँ पे ए जो है वो बाद में आ रहा है, ठीक है, पहले हमारे पास क्या है, बी है। तो यहाँ पे जब भी मैं इसको कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो करूंगा तो न्यूमरेटर वाला पहले आता है ना, तो अगर मुझे पहले बी चाहिए दोनों जगह देखो, तो मुझे न्यूमरेटर में बी को लेके आना पड़ेगा। तो A upon B two upon three है, अपन दोनों को उल्टा कर सकते हैं, याद है इन्वर्टेंडो करके प्रॉपर्टी थी। अगर यहाँ पे आपको दिया है A upon B equal to two upon three, दोनों को उल्टा कर दो, इधर जो नीचे है वो ऊपर आ जाएगा, जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा, मतलब बी ऊपर चला जाएगा और ए नीचे जाएगा। यहाँ पे ये बोलेगा अरे इसको किया तो मुझे भी कर, तो अपन बोलेंगे ठीक है भाई 3 तो ऊपर चला जा, 2 नीचे आ जाएगा। तो हम लोग 3 को ऊपर लेके जाएंगे, 2 को नीचे लेके आएंगे। ये क्या किया हमने, इन्वर्टेंडो। इसको उल्टा टेंडो बोलते तो कितना सही होता, समझ में भी आ जाता, लेकिन इन्वर्ट का मतलब वही होता है, उल्टा कर देना, ठीक है। अब आपको बी के साथ 7 चाहिए, देखो दोनों जगह, और ए के साथ आपको 4 चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे बी के साथ 7 मल्टीप्लाई करूँगा, ए के साथ 4 मल्टीप्लाई करूँगा। इस तरफ करूँगा तो इस तरफ भी करना पड़ेगा। ऐसे मत सोचो अरे आपने यहाँ पे इसके आगे लिखा इसके पीछे लिखा, अरे मल्टीप्लाई कैसे भी करो यार। अगर मैंने आपको 4 को 6 से मल्टीप्लाई किया या 6 को 4 से मल्टीप्लाई किया, क्या फर्क पड़ता है, दोनों का आंसर 24 ही आता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों तरफ मैंने seven by four, seven by four से मल्टीप्लाई कर दिया। अब क्या आ जाएगा, इस तरफ मुझे आ जाएगा seven into B seven B और four into A four A equal to यहाँ पे थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन और टू फोर ज़ार एट। है एकदम सिंपल यहाँ तक। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए seven B minus four A, seven B plus four A. तो पहले हम लोग इसमें क्या लगा देते हैं, हम लोग इसमें कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगा देते हैं। तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो मतलब numerator plus denominator upon numerator minus denominator equal to numerator plus denominator upon numerator minus denominator. क्या लगा यहाँ पे मैंने, कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो। तो क्या मुझे मिलेगा, seven B plus four A upon seven B minus four A equal to twenty one plus eight हो जाएगा ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी वन माइनस एट आ जाएगा थर्टीन, है ना। अब मुझे पूछा ये नहीं है, मिस्टेक मत करना, यहाँ पे ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, मतलब ये वाला टर्म ऊपर चाहिए, ये वाला टर्म नीचे चाहिए। लगा देंगे उल्टा टेंडो, उल्टा टेंडो नहीं इन्वर्टेंडो। तो हम लोग इन्वर्टेंडो लगाएंगे तो नीचे वाला टर्म ऊपर आ जाएगा और ऊपर वाला टर्म नीचे आ जाएगा। डिनोमिनेटर के इस साइड भी डिनोमिनेटर ऊपर न्यूमरेटर नीचे। तो यही पूछा गया था और यहाँ पे हम लोग रीजन लिखेंगे बाय इन्वर्टेंडो, ठीक है। ये हमारा आंसर आ जाएगा थर्टीन अपॉन ट्वेंटी नाइन, है ना, एकदम सिंपल। तो ये पूछा गया था, देखो ऊपर माइनस नीचे प्लस, इसलिए हम लोग ने ये किया लास्ट स्टेप। आया समझ में? अब इसको हम लोग फेयर में, एग्जाम में कैसे लिखेंगे या नोटबुक में कैसे लिखेंगे वो देखते हैं। ऐसे लिखेंगे एकदम डिटेल में, A upon B two upon three दिया है, फिर उसको इन्वर्टेंडो लगा देंगे तो बी अपॉन ए हो जाएगा और यहाँ पे थ्री अपॉन टू हो जाएगा। मुझे ए के साथ फोर चाहिए, बी के साथ सेवन चाहिए, तो बी के साथ सेवन, ए के साथ फोर। अगर यहाँ पे सेवन अपॉन फोर तो यहाँ पे भी seven upon four, multiplying both sides by seven upon four. Seven into B seven B, four into A four A, seven into three twenty one, four into two eight. कुछ कट नहीं हो रहा है यहाँ पे, तो ऐसे ही रखेंगे।
अब क्या करेंगे, हम लोग को प्लस माइनस चाहिए तो हम लोग कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे। तो कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो क्या बोलता है, numerator plus denominator upon numerator minus denominator. इधर भी same, numerator plus denominator upon numerator minus denominator. तो यहाँ पे तो जो चाहिए वो आ गया, यहाँ पे twenty plus eight twenty nine, twenty minus eight thirteen. अब मुझे ऊपर माइनस चाहिए, ये वाला टर्म जो है वो ऊपर चाहिए और ये वाला टर्म मुझे नीचे चाहिए, तो इन्वर्टेंडो लगाएंगे तो नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो यहाँ पे भी नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो थर्टी नीचे से ऊपर चला जाएगा, ट्वेंटी नाइन ऊपर से नीचे आ जाएगा। ये हमारा फाइनल आंसर है ना, एकदम सिंपल। चलो करो वीडियो पॉज और ऐसे कॉपी करो पूरा रीजंस के साथ, कहीं पे भी टीचर आपके मार्क्स ना काट पाए इसमें, फुल मार्क्स आना चाहिए। आया समझ में? आगे बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में दिया है, if A B C D are in proportion then prove that. बहुत कॉम्प्लिकेटेड एक इक्वेशन दिया है कि ये आपको प्रूव करना है L H S equal to R H S. अब मैंने प्रोपोर्शन में आपको के मेथड नहीं बताया था शायद, तो हम लोग अभी के मेथड समझते हैं। पहले तो जब A B C D proportion में है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है A upon B equal to C upon D. ये कहाँ दिया है? जब उन्होंने बोला A B C D are in proportion, उसका मतलब जब आप मैथ के टर्म्स में इसको लिखने जाओगे तो ऐसे लिखोगे, ठीक है। के मेथड क्या बोलता है कि इक्वल टू जो दिया है ना, इसको हम लोग क्या ले लेंगे, बोलेंगे ठीक है भाई A upon B equal to C upon D तो हमने बोल दिया। कहाँ से बोला ये? हमको पता है कि ये लोग प्रोपोर्शन में है ना, तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ देयरफॉर, देखो ना ये प्रोपोर्शन में है तो therefore A upon B equal to C upon D. और के मेथड में क्या करेंगे हम लोग, बोलेंगे देयरफॉर इसको, या फिर let A upon B equal to C upon D equal to K, ठीक है। हम लोग इसको के के टर्म्स में लिख देंगे, इसी को बोलते हैं के मेथड, ऐसे लिखते हैं के मेथड। टेक्स्ट बुक में दिया गया है, मैं आपको सिखाता हूँ कैसे करते हैं। तो ये जो के है ये इक्वल टू दिस भी है और दिस भी है, ठीक है। तो मैं अलग से लिख देता हूँ, ए अपॉन बी भी के है एंड सी अपॉन डी भी के है, दोनों को इक्वल है ना के। और अगर मुझे ए का वैल्यू चाहिए तो बी को उधर भेज दो, तो मुझे क्या मिलेगा, therefore A is equal to B K. और अगर यहाँ पे मुझे सी का वैल्यू चाहिए तो ये डी को उधर भेज दो, चला जाएगा उधर, डी मल्टीप्लाई हो जाएगा नीचे से ऊपर, तो आ जाएगा डी के, ठीक है। तो ये जो ठीक है में भी के आ गया ना, ये के मेथड में मुझे ए और सी का वैल्यू देखो बी के और डी के मिल गया। ये आपको यूज करना है, कहाँ यूज करना है, ये आपको यूज करना है ये वाले के एल एच एस और आर एच एस में। तो के मेथड में जनरली क्या होता है, जब आप सब्स्टिट्यूट कर देते हो ना ए और सी के जगह पे के के टर्म्स में, तो सब कुछ कट जाता है और कुछ के के टर्म्स में बच जाता है। सिमिलरली जब आर एच एस में करोगे तब भी ऐसा ही होगा, एंड फिर दोनों सेम आ गया तो हम लोग बोल सकते हैं L H S equal to R H S. Okay, तो इस इक्वेशन को नंबर दे दो इक्वेशन वन। ये दोनों वैल्यूज हम लोग यूज करेंगे यहाँ पे। तो पहले एल एच एस ले लेते हैं, रफ में सॉल्व कराता हूँ आपको। Eleven A square plus nine A C upon eleven B square plus nine B D, नीचे लिख देता हूँ ये अपना एल एच एस।
देखो यहाँ पे एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड, ये लेफ्ट है ना, आपका लेफ्ट हैंड इस पे आएगा, राइट हैंड इसके ऊपर आएगा ना, तो ये लेफ्ट हैंड साइड वाला जो इक्वेशन है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब इसमें ए के जगह पे सब्स्टिट्यूट कर दो बी के, तो क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा इलेवन, ए के जगह पे आ जाएगा बी के, लेकिन ए स्क्वायर है देखो, तो जब ए के जगह बी के लिखा, स्क्वायर के जगह स्क्वायर, फिर यहाँ पे प्लस नाइन ए है, ए का वैल्यू है बी के, तो ए के जगह डाल दिया बी के, और सी के जगह पे डाल दिया, सी का वैल्यू क्या है डी के, तो सी के जगह पे डाल दिया डी के। ठीक है, नीचे क्या आएगा, नीचे भी ऐसे ही इलेवन बी स्क्वायर, बी का वैल्यू देखो कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो बी को ऐसे का ऐसा रखेंगे, सिर्फ ए और सी का वैल्यू हमने निकाला है। ऐसे मत सोचो रे बी यहाँ पे इसको ऐसे कर देते, नहीं, जो ये दो आया यही यूज करेंगे तो ही सब कुछ कट होगा, नहीं तो जिंदगी भर क्वेश्चन खत्म ही नहीं होगा। तो बी को ऐसे ही रखा, eleven B square plus nine B D. ठीक है, डी का भी देखो कोई वैल्यू नहीं है, ए और सी का ही है वैल्यू। अब यहाँ पे ये स्क्वायर को जब अंदर भेजेंगे तो बी के पास भी जाएगा, के के पास भी जाएगा, तो मुझे मिलेगा eleven B square K square plus ये नाइन ऐसे रहेगा, बी इंटू डी हो जाएगा बी डी, के इंटू के हो जाएगा के स्क्वायर, तो मुझे मिलेगा नाइन बी डी और के इंटू के आ जाएगा के स्क्वायर, और नीचे क्या मिलेगा, नीचे मिलेगा eleven B square plus nine B D. ठीक है, अब अच्छे से ऊपर न्यूमरेटर देखो, दोनों के दोनों टर्म्स में के स्क्वायर है ऊपर, तो के स्क्वायर को हम ले लेंगे कॉमन। तो अगर के स्क्वायर को कॉमन लिया तो यहाँ से के स्क्वायर निकाला तो क्या बचा, इलेवन बी स्क्वायर, फिर यहाँ पे प्लस है, यहाँ से के स्क्वायर निकाला तो बचा प्लस नाइन बी डी, ऊपर से दोनों में से के स्क्वायर निकाल दिया, नीचे क्या है हमारे पास, नीचे देखो eleven B square plus nine B D. अरे ये दोनों तो सेम है पूरा टर्म, तो ये पूरा टर्म हो जाएगा कैंसिल, बचा क्या, बचा सिर्फ आपके पास के स्क्वायर। मैंने बताया था ना, एक बार आप ये सब सब्स्टिट्यूट कर दोगे ना तो मोस्टली सब कुछ कैंसिल होगा और जनरली के के टर्म्स में एक आंसर आएगा। अभी खत्म नहीं हुआ, ये सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व किया, अभी हम लोग ये राइट हैंड साइड भी सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि इसमें भी के स्क्वायर आएगा तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो ये भी मैं नीचे कॉपी कर लेता हूँ, A square plus three A C upon B square plus three B D, ऐसे आ जाएगा, A square plus three A C B square plus three B D. अब मुझे ए और सी का वैल्यू पता है, वो यूज़ कर लूंगा मैं। देखो यहाँ पे ए के जगह पे और सी के जगह पे ए और सी का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दूंगा तो क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा ए के जगह पे बी के, ठीक है, ये ए के जगह पे बी के डाला, स्क्वायर के जगह स्क्वायर प्लस थ्री ए के जगह पे बी के और सी के जगह पे सी का वैल्यू क्या था, डी के। देखो यहाँ पे इधर ही दिया हुआ है, ए के जगह पे बी के, सी के जगह पे डी के, इक्वेशन वन। फेयर में जब लिखेंगे तो यहाँ पे फ्रॉम इक्वेशन वन भी लिख देंगे। अपॉन नीचे क्या आएगा, नीचे देखो बी स्क्वायर दिया है, उसका हमें वैल्यू नहीं पता, और बी और डी दिया है, दोनों का वैल्यू नहीं पता, तो उसको ऐसे का ऐसा रख देंगे, B square plus three B D. अब इसको सॉल्व करेंगे, ये स्क्वायर जब अंदर जाएगा दोनों को मिलेगा, तो मुझे मिलेगा बी स्क्वायर के स्क्वायर प्लस थ्री तो ऐसे ही रहेगा, के इंटू के हो जाएगा के स्क्वायर, बी इंटू डी हो जाएगा बी डी, तो मुझे मिलेगा थ्री ऐसे का ऐसा, बी डी और के स्क्वायर आ जाएगा, के इंटू के था ना, और नीचे क्या मिलेगा B square plus three B D. अब न्यूमरेटर अच्छे से ऑब्जर्व करो, इधर भी के स्क्वायर है, इधर भी के स्क्वायर है, तो के स्क्वायर को हम ले लेंगे कॉमन। तो अगर मैंने के स्क्वायर को कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा, इधर से के स्क्वायर कॉमन तो बचा बी स्क्वायर, इधर से के स्क्वायर कॉमन तो बचा प्लस थ्री बी डी, और नीचे क्या है, नीचे यहाँ पे जो पहले था वही B square plus three B D. अरे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम हो गया तो दोनों हो जाएगा कैंसिल, तो ये भी कट ये भी कट, क्या बचा सिर्फ के स्क्वायर। मतलब एल एच एस भी आया के स्क्वायर, आर एच एस भी आया के स्क्वायर, मतलब L H S equal to R H S, मतलब ये वाला इक्वेशन इक्वल टू ये वाला इक्वेशन, यही तो बोला था। तो ये हमारा हो गया प्रूफ खत्म, समझा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये नहीं था, ये तो सब्स्टिट्यूशन आप बचपन से करते आ रहे हो, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था ये के मेथड होता क्या है वो समझना। तो प्रोपोर्शन में दिया है तो A upon B equal to C upon D लिया और उसको इक्वल टू के ले लिया, फिर ये इक्वल टू के इसको भी है और ये इक्वल टू के इसको भी है, दोनों को अलग से लिख दिया। जब इसके साथ लिखा तो बी इधर जाएगा, ए इक्वल टू बी के आ जाएगा, जब इसके साथ जाएगा सी इक्वल टू डी के आ जाएगा। ये इक्वेशन वन दिया जो मैं बार बार यूज करूंगा नीचे एल एच एस में भी और आर एच एस में भी। आया समझ में? फर्स्ट क्वेश्चन हमने ऐसे किया, अब इसको हम लोग नोटबुक में कैसे लिखेंगे एग्जाम में वो देखो कैसे आएगा। तो यहाँ पे दिया है A B C D in proportion, तो मैं बोल सकता हूँ देखो A upon B equal to C upon D, ये तो प्रोपोर्शन का रूल होता है। फिर मैं बोलता हूँ ये वाला जो है ना let that equal to K, ठीक है, इसको के मेथड बोलते हैं। अब इसमें देखो ए इक्वल टू क्या आ जाएगा, B into K B K, and C क्या आ जाएगा, C will be D into K D K. इसको मैंने इक्वेशन वन दे दिया। अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, eleven A square plus nine A C upon eleven B square plus nine B D equal to, इसको प्रूव करना है आपको, ठीक है। तो एल एच एस ले लेते हैं, ये वाला, ये मैंने सेम यहाँ पे कॉपी कर दिया। यहाँ पे ए के जगह पे मैं डाल दूंगा बी के और सी के जगह पे डाल दूंगा डी के। तो मैंने ए के जगह पे बी के डाला और सी के जगह पे डी के, बाकी सब same to same. B square B D ऐसे कैसा रहना दिया। यहाँ पे फ्रॉम वन क्यों लिखा, बिकॉज ये ए के जगह बी के और सी के जगह डी के हमने वन से डाला है। फिर इसको एक्सपैंड किया, बी स्क्वायर के स्क्वायर, यहाँ पे B into D B D, K into K K square, ये ऊपर वाले टर्म में से K square K square common निकाल लिया। जैसे के स्क्वायर कॉमन निकाला, यहाँ बचा इलेवन बी स्क्वायर और यहाँ बचा प्लस नाइन बी डी। नीचे सेम टू सेम वापस आपको दिखेगा ये डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर सेम है, तो आप नेक्स्ट स्टेप में इसको कट कर सकते हो। जैसे ही कट करते हो ऊपर क्या मिला, सिर्फ के स्क्वायर, इसको मैंने नंबर दे दिया टू, ठीक है। ये टू थोड़ा बाहर चला गया, इसको अंदर लिख देना, ठीक है। अब आर एच एस क्या है, आर एच एस दिया A square plus three A C upon B square plus three B D, वो मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया, ए के जगह पे डाल दिया बी के और सी के जगह डाल दिया डी के। डिनोमिनेटर में बी और डी है वो ऐसे कैसे रहेंगे, ये कहाँ से आया, ए के जगह बी के और सी के जगह डी के, फ्रॉम 1, ये जो मैंने यहाँ पे इक्वेशन 1 लिखा है उधर से आया। फिर इसको एक्सपैंड किया, बी स्क्वायर के स्क्वायर और यहाँ पे B into D B D, K into K K square, three S A का ऐसा, नीचे डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं। यहाँ पे देखो इधर भी के स्क्वायर इधर भी के स्क्वायर, तो के स्क्वायर को बाहर कॉमन ले लिया, तो यहाँ क्या बचा B square plus three B D. अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम हो गया यहाँ पे देखो, तो ये वाला टर्म और ये वाला टर्म कैंसिल, सेम है ना तो कट कर सकते हो, पूरा सेम है देखो, तो बचा खाली के स्क्वायर। तो दिखा आपको एल एच एस का वैल्यू भी आपको आया के स्क्वायर और आर एच एस का वैल्यू भी आया आपको के स्क्वायर। इसका मतलब क्या है कि L H S equal to R H S, कहाँ से आया, ये इक्वेशन 2 और इक्वेशन 3 जो है वहां से आया, ठीक है। तो आपने लिखा फ्रॉम 2 एंड 3। एल एच एस क्या है, एल एच एस आपका था eleven A square plus nine A C upon eleven B square plus nine B D, वो यहाँ पे लिख दिया। आर एच एस क्या है, A square plus three A C upon B square plus three B D. Question में हमको यही दिया गया था, इसलिए हमने प्रूव कर दिया कि वो इक्वल है, तो लिख दिया hence comma proved full stop, हमारे फेवरेट वर्ड्स। तो वीडियो पॉज करो और अच्छे से इसको कॉपी करो। हर एक क्वेश्चन जो के मेथड का होगा हम लोग ऐसे ही करेंगे। हो सकता है तो 3-4 बार ये क्वेश्चन सॉल्व कर लो ताकि आपको कहीं पे भी सिली मिस्टेक करने का अपॉर्चुनिटी ना मिले, ठीक है। एक बार पूरा स्क्रीन करके बता रहा हूँ। ये इसका फर्स्ट पार्ट, पहले हमने ये लिखा, हर प्रोपोर्शन वाले क्वेश्चन में ऐसे ही करेंगे हम, ठीक है, अगर के मेथड यूज करना है तो। ये मैंने यहाँ पे एल एच एस पूरा सॉल्व कर दिया, कर लिया कॉपी। फिर इसके नीचे मैंने आर एच एस सॉल्व कर दिया, फिर दोनों के स्क्वायर आया इसलिए मैंने लिख दिया ये वाला पार्ट कि L H S equal to R H S, और फिर जो क्वेश्चन था वो लिख के हेंस कॉमा प्रूव्ड। ये पूरा क्वेश्चन अच्छे से कॉपी करो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है ऐसा। डन। तो आज के Lecture 3 में मैंने आपको क्वेश्चन 8 पूरा करा दिया, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, और नाइन्थ का हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया, ठीक है। आज का लेक्चर हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसके आगे के लेक्चर्स में हम इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आज इतना ही करते हैं ताकि आप ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अच्छे से प्रैक्टिस करें, अच्छे से समझें, और मैं ये आगे के क्वेश्चंस कराऊं तो आपको और ज़्यादा सिंपल लगे। आज का समझ में आया ना अच्छे से? प्रैक्टिस करना है बुक में लिख लिख कर, ऐसे ही नहीं कि वीडियो देख के छोड़ दिया बस एग्जाम में जाके सॉल्व करेंगे सीधा। ऐसे करोगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे क्योंकि सिली मिस्टेक्स होंगे ही होंगे। तो आज का Lecture 3 यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Problem Set 4 का Lecture 3 अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। इतने डिटेल में आपको कोई नहीं सिखाने वाला। सब्सक्रिप्शन करेंगे वैसे ही बेल आएगी बाजू में, बेल पे भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और जब भी मैं आपको बोलता हूं क्वेश्चन खुद से करो, खुद से ट्राई करो, आंसर आता है तो कमेंट्स में मुझे बताओ कि आपने खुद से किया और आपको आया। ये मैं आपके लिए नहीं बोल रहा, ये मेरे लिए बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि जब भी मैं पढ़ता हूँ कि आपने कोई क्वेश्चन खुद से किया, मुझे पढ़कर बहुत अच्छा लगता है कि मैं जो मेहनत कर रहा हूँ वो कहीं पे किसी को काम आ रही है। खत्म करते हैं यहीं पे। Thank you so much for watching this video.